हाय हेलो नमस्ते दोस्तों, this is Raunak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे प्लेटफॉर्म Aalsi Engineer पे। कैसे हो सब लोग? जो इंडिया की बिगेस्ट engineering mathematics की सीरीज चल रही है, जहां पे हम लोग fourier series पे आक्रमण किए बैठे हैं। बहुत सारे सेशंस हम लोग देख चुके हैं। आज के सेशन में भी उसी fourier series की कॉन्सेप्ट को देखने वाले हैं जिसका नाम है harmonic analysis regarding Fourier series. क्या आप इंजीनियरिंग कर रहे हो, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, टीचर, सब्जेक्ट से परेशान हो, यार अभी भी बैकलॉग के डर में जी रहे हो, तो मैं हूं ना। तो हम आपके लिए लेके आ रहे हैं university wise customise courses, hand written notes, solve previous year questions, doubt solving, live sessions और उसके साथ साथ one to one teacher interaction. तो अब देर किस बात की, join our community trusted by 1,50,000 plus students and download our app now. अब ये harmonic analysis नाम सुनने के बाद हम लोगों को बहुत दिक्कत आ रही है कि यार क्या प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो सकता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको इसके प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ज़रूर बताऊंगा। अगर आप इस टॉपिक को बुक्स में देखो तो यूल फाइंड कि बहुत कंफ्यूजन होता है, तो इसीलिए आज हम लोग इसको बहुत सिंपल तरीके से देखने वाले हैं। अब harmonic analysis का या फिर fourier series का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है, तो मैं आपको सिंपल सिंपल जो आपको इमीडिएट समझ में आए वो एप्लीकेशंस बताता हूँ। जब आप इंस्टा या फिर एफबी पे फोटोज़ अपलोड करते हो तो फोटो निकालने के बाद एडिटिंग तो ज़रूर करते होंगे, फिल्टर्स तो एब्सोल्युटली ज़रूर यूज़ करते होंगे। तो यहाँ पे आपके harmonic analysis का एप्लीकेशन यूज़ होता है। साउंड प्रोसेसिंग हो, म्यूज़िक का एनालिसिस हो, या फिर आप जो ईयरफोन्स यूज़ करते हो जो कि काफ़ी महंगे वाले होते हैं, वहाँ पे भी आपको harmonic analysis जो है वो यूज़, उसका यूसेज जो है वो ज़रूर दिखाई देता है। अब इसके साथ क्वांटम मैकेनिक्स है, फिर आप लोग कोई भी सिग्नल प्रोसेसिंग लो वहाँ पे आप देखोगे, इलेक्ट्रिकल सर्किट का एनालिसिस हो वहाँ पे देखोगे, काफ़ी सारे मेडिकल इक्विपमेंट, ईसीजी का एनालिसिस हो, इन सारी जगह पे आप लोग बेसिकली harmonic analysis जो है वो ज़रूर देखोगे। अब क्या ये एप्लीकेशंस जो है वो हम लोगों को एग्जाम में पूछे जाएंगे? नहीं, लेकिन इसके ऊपर सम्स ज़रूर आएंगे। तो एज यूजुअल तैयारी हम लोगों की होनी चाहिए कि फॉर्मूले किस तरीके से याद रखने हैं। आप सभी को पता ही है, हम लोग जब भी थ्रू आउट शुरुआत करते हैं तो हम लोगों का बेसिक एम तीन ही लोग हैं जो कि विश लिस्ट में है, ए नॉट है, ए एन है और साथ में कौन है, बी एन है। तो इन्हीं तीन लोगों को साथ में लेके इस पर्टिकुलर लेक्चर के लिए भी जाना है। तो देखते हैं ना भाई, अभी हम लोगों के पास जो एफ ऑफ एक्स है वो किस तरीके से दिखाई देगा। थोड़ा सा माइन्यूट चेंज है दोस्त, और आप खुद भी पहचान सकते हो वो चेंज क्या है। N is equal to one से लेके इन्फिनिटी, यहाँ पे आएगा a n cos of n theta plus b n और यहाँ पे टर्म आएगी साइन ऑफ एन थीटा। तो देखो यहाँ पे एक थीटा एलिमेंट जो है वो अलग से आ चुका है। अब ये एलिमेंट कैसे किस तरीके से यूज करना है Numericals में, ये हम लोग ज़रूर देखेंगे। अब इसी के साथ साथ हम लोगों के पास ए नॉट रहेगा, ए एन रहेगा और बी एन रहेगा। इनके भी फॉर्मूलाज बहुत ईजी है, आपको करना है two divided by m, two divided by m, two divided by m.
फिर यहाँ पे आता है समेशन, फिर यू कैन सिंपली राइट यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ क्या लिखना है, y। फिर यहाँ पे समेशन आएगा y के साथ, यहाँ पे you will be writing this as to be cos n theta, यहाँ पे y के साथ you will be writing this as sin n theta. अब आपके दिमाग में बहुत सारे ऐसे सवाल होंगे कि सर मुझे ये इसमें बहुत सारे नए लोग दिखाई दे रहे हैं। मैं बताता हूँ कौन से कौन से लोग होंगे। X है, फिर आपको थीटा एलिमेंट दिखाई दे रहा है, y का एलिमेंट दिखाई दे रहा है और आपको क्या दिखाई दे रहा है, m दिखाई दे रहा है। अब इन सारे लोगों की पहचान अच्छे से कर लेते हैं ताकि हम लोगों को पता चले कि चीज़ें किस तरीके से चल रही है। For example if you look into this, यहाँ पे थीटा जो है वो किस तरीके से फाइंड आउट करना है, y किस तरीके से फाइंड आउट करना है, m क्या होता है और अल्टीमेटली हम लोगों का x का यूसेज जो है वो किस तरीके से आगे बढ़ता है। अब स्टैंडर्ड फॉर्मूला आप फिलहाल प्लीज याद रखो। एक अच्छी चीज हुई है, देखो ए एन, ए नॉट और बी एन में हमेशा हम लोग इंटीग्रेशन यूज किया करते थे, लेकिन अच्छा है ना भाई अभी लेक्चर नंबर फोर में सब कुछ वर्कआउट होगा बस समेशन के हिसाब से। आपको एक रिक्वेस्ट है, आपके नोटबुक के साथ साथ आज कैल्सी रेडी रखी है, बहुत सारे सम्स के कैलकुलेशन आपको करने और आप ही मुझे बताओगे मेरे पास अभी फिलहाल कैल्सी नहीं है। तो चलो जाते हैं इस harmonic analysis के स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज देखने के बाद सम्स किस तरीके से आते हैं। देखो harmonic analysis में ना बेसिकली दो तरीके के सम्स आते हैं जिनको आपको बहुत तरीके से देखना होगा। मैं दोनों सम्स आपको पैटर्न दिखाता हूँ। जो पहला पैटर्न है ना, उस पैटर्न में आपको हमेशा दो लोग दिए जाते हैं, एक्स दिया जाता है और कौन दिया जाता है, वाई, और आपको कुछ इस तरीके से इंटरवल्स दिखाई देंगे। और दूसरा एक सम का पैटर्न है जहां पे आपको थीटा दिया जाता है, एंगल दिया जाता है और साथ में y लिखा जाता है। तो ये एक आपका दूसरा पैटर्न है। अब इन दोनों पैटर्न का यूसेज किस तरीके से मैं बताता हूँ, कहाँ पे इश्यू और किस तरीके से। सबसे पहले तो ये जो नंबर ऑफ इंटरवल्स है ना, जैसे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स जितने भी हो जाएंगे ना, वो जो नंबर ऑफ इंटरवल्स जो रहता है ना, नंबर ऑफ इंटरवल्स जो है ना, तो उसको कहते हैं m, जो कि आपने देखा है यहाँ पे। सो m का आपको प्रैक्टिकल जो यूसेज है वो समझ में आया, कैसे निकालेंगे हम लोग यहाँ से। तो दोनों जगह पे ये चीज़ इसी तरीके से वर्क वर्कआउट हो सकती है, आप इसको देख सकते हो। अब नंबर ऑफ इंटरवल के हिसाब से मुझे m की वैल्यू पता चली है। उसी के साथ साथ अब इस वाले पैटर्न में जब आपको थीटा निकालना होता है तो आप करोगे क्या, आपको करना क्या है, देखो नंबर ऑफ इंटरवल्स जो है वो आप नीचे लिख दो और इसी के साथ साथ ओवरऑल हम लोगों की साइकिल रहती है टू पाई की, तो आपको बस और बस यहाँ पे टू पाई बाई सिक्स करना है। तो आपका थीटा जो होगा वो इस केस में हमेशा कितना वर्कआउट होगा, पाई बाय थ्री वर्कआउट होगा। तो बस आपको करना क्या है, सारे यहाँ पे एक और चीज़ इंट्रोड्यूस होगी जिसको आप लोग एज इन यहाँ पे कर लेता हूँ, थीटा इंट्रोड्यूस करोगे और उसके बाद यहाँ पे एक एक वैल्यू, जैसे यहाँ पे पाई बाई थ्री आया, यहाँ पे टू पाई बाई थ्री होगा and so on and so forth values लोगे, कैलकुलेशन करोगे और फिर जाके आपके फाइनल आंसर्स यहाँ पे आ सकते हैं। तो ये है पहला पैटर्न। चलो ठीक है, दूसरे पैटर्न में सबसे ज़्यादा हम लोगों को खुशी मिलेगी, द, द बेसिक रीज़न खुशी मिलने का वो ये है कि यहाँ पे आपको थीटा ऑलरेडी गिवन है। तो जब थीटा ऑलरेडी गिवन होता है तो ये जो झमेला है ये कुछ करने की आपको ज़रूरत नहीं, आपको बस नंबर ऑफ इंटरवल्स निकालने, जो थीटा का कॉलम दिया हुआ है उस कॉलम में जो भी एंगल्स रहेंगे उनको सब्स्टिट्यूशन में यूज़ करना है and you have to get your answers. बहुत ईजी है, दोनों टाइप आपको समझ में आया। अब इसी के साथ साथ ऐसा भी होता है, हम लोगों को पूछा जाता है कि फाइंड फर्स्ट harmonic, अच्छे से समझ लो, सम शुरू करने वालों में। अभी फाइंड फर्स्ट harmonic जब पूछा जाता है ना, तो इसका इनडायरेक्टली मतलब ये होता है कि आपको जहां जहां पे एन है वहां वहां पे क्या सब्स्टिट्यूट करना है, वन सब्स्टिट्यूट करना है। तो मुझे बताओ ए नॉट, ए नॉट तो भाई साहब चुपचाप रहेंगे। आप ए एन में देखो कि आपको यहाँ पे ज़रूर एन दिखाई देता है, तो आप लोग क्या करोगे, ए वन जो दिखाई देगा अब कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, two by m summation of y cos of one theta. Similarly you can find कि आपको बी वन भी दिखाई देगा मेरे दोस्त, जो कि अगेन ऐसा ही होगा, टू बाई एम होगा, साथ में समेशन होगा, y के साथ कौन सी टर्म होगी, साइन ऑफ वन थीटा होगी। तो देखो a1 आपको इस तरीके से सॉल्व करना है, b1 आपको इस तरीके से सॉल्व करना है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जब आप ओरिजिनल एफ ऑफ एक्स के लिए जाओगे ना, तो वो भाई साहब आपके दिखाई देंगे ए नॉट बाई टू तो एज इट इज रहेगा, प्लस अब यहाँ पे समेशन की कोई जरूरत नहीं है, बिकॉज आपको सिर्फ और सिर्फ पूछा क्या था, फर्स्ट harmonic. तो आपने बस और बस यहाँ पे करना है ए वन के साथ कॉस ऑफ वन थीटा और बी वन के साथ साइन ऑफ कितना लिखना है, one theta. It is as simple as that. यहाँ पे कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं। मुझे बताओ अगर आपको एक और harmonic फाइंड करने के लिए पूछे, यानी कि सेकंड harmonic, तो आप क्या करोगे, आप कुछ नहीं करोगे, इसी में n is equal to two substitute होगा और a two cos two theta plus b two sine two theta दिखाई देगा। थर्ड harmonic के लिए a three cos three theta plus b three sine three theta दिखाई देगा and so on and so forth आपकी गाड़ी आगे बढ़ेगी। तो इस तरीके से कुछ हम लोगों को चीज़ें फाइंड आउट करनी है। और इसी के साथ एक और सवाल भी पूछा जाता है, हम लोगों को कभी-कभी पूछा जाएगा कि आपको फाइंड आउट करनी है एम्पलीट्यूड। क्या फाइंड आउट करनी है, एम्पलीट्यूड। और एम्पलीट्यूड वो भी किसकी पूछी जाती है, फर्स्ट harmonic, ऐसे कुछ सवाल पूछा जाता है। अब इस केस में आपने क्या करना है पता है, एम्पलीट्यूड को नाम दो ए और बढ़िया से अंडर रूट का साइन दो, आपका फर्स्ट harmonic इज ए वन और कौन है, बी वन है, तो इनका बढ़िया सा स्क्वायर करो, ऐड करो and get your answers done. तो फर्स्ट harmonic के लिए जो फॉर्मूला एम्पलीट्यूड के लिए यूज होता है वो कुछ इस तरीके से होगा। सेकंड harmonic के लिए two square plus b two square होगा, सो अंडर रूट में। तो इस तरीके से आपकी सारी चीजें वर्कआउट होगी। What I want you guys to understand is to write these formulas. एक बार के ये फॉर्मूलाज लिख दो, जब सम्स आएंगे तो मैं सच में आपको सपोर्ट करूंगा किस तरीके से सॉल्व किया हुआ है। Is this okay? कैल्सी रेडी है? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सम नंबर वन के लिए देखो काफ़ी इंटरेस्टिंग सम है और सबसे अच्छी बात आप ना थोड़ा सा स्माइल करो यार, क्योंकि इंटीग्रेशन नहीं यूज करना है आपको, राइट। तो चलो <clears throat> Obtain the constant term and the coefficients of first sine and cosine term. समझ में आ रहा है? The coefficients of first and first sine and cosine term in the Fourier expansion of y as, as the following table also obtain the amplitude of the first harmonic. कोई टेंशन नहीं है, सम को देख लो आप लोग, x दिया है, y दिया और आपको पूरी की पूरी रोज में वैल्यू दी है, जैसे कि x की वैल्यू जा रही है 0 से लेके 5, y की वैल्यू जा रही है 9, 18, 24, 28, 26, 20। मैंने बोला था इस तरीके का सम जरूर आता है। अब आप करोगे क्या, मैं बताता हूँ आपको। जो भी सम दिया जाएगा वो आपको पहले तो शिद्दत से तरीके से लिखना है और क्या क्या फाइंड आउट करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ first sine and cosine term बोलिए तो इन जनरल आपका जो एफ ऑफ एक्स का फॉर्मूला है वो तो मैं पहले लिख लेता हूँ, याद है ना आपको, ए नॉट बाई टू है, फिर समेशन है एन गोज फ्रॉम 1 से लेके इन्फिनिटी है, यहाँ पे आता है a n cos of n theta plus b n sine of n theta आता है। ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, है कि नहीं? अब उन्होंने खुद ही बोला है हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ first sine and cosine term चाहिए, यानी कि for first harmonic only, for first harmonic आपका n कितना होना चाहिए था, 1 होना चाहिए था। तो ये एफ ऑफ एक्स वाले भाई साहब आपके किस तरीके से दिखते हैं, ए नॉट बाई टू है प्लस यहाँ पे आएंगे a one cos of theta plus b one sine of कितना आ जाएगा, थीटा आ जाएगा। और मेरे दोस्त मैं इसको बहुत प्यार से बॉक्स कर रहा हूँ, ये हम लोगों का फाइनल आंसर रहेगा जब हम लोग ये सारी वैल्यूज फाइंड आउट करेंगे तब। अब इन सारी वैल्यूज को फाइंड आउट करने के लिए आपको एज यूजुअल पता है कौन कौन लोग लगेंगे, ए नॉट लगेगा, ए वन लगेगा और कौन लगेगा, बी वन लगेगा। अब ये तीनों में से तीनों को फाइंड आउट करने के लिए आपको एक और बंदे की ज़रूरत है जिसका नाम है थीटा, राइट। तो अब थीटा किस तरीके से निकाला जाता है मैं वापस बता रहा हूँ, please have a look at it. So पहले तो आप अगर सम को ठीक से देखो तो यूल अंडरस्टैंड कि मैं कौन सी कौन सी चीजें कर रहा हूँ। देखो हाँ, अभी number of, number of intervals, ये दो चीजें तो आपको कंपलसरी करनी है। मुझे बता दो नंबर ऑफ इंटरवल्स का मतलब हम लोगों ने लिखा हुआ है एम, तो चेक कर लो 1 2 3 4 5 6, कितने इंटरवल्स है, 6। तो एम इज इक्वल टू आपका यहाँ पे तरीके से कितना आया, 6 आया। अब थीटा किस तरीके से फाइंड आउट किया जाता है, देखो थीटा को फाइंड आउट करने के लिए अपनी साइकिल रहती है 2 पाई की और नंबर ऑफ इंटरवल से उसको डिवाइड करो, किसी को बोलो मत, तो each and every angle theta का इंटरवल में pi by three, pi by three, pi by three से आगे बढ़ेगा। तो देखो ये दो चीजें समझ में आई तो ही आपको अब मैं टेबल समझाने के लिए जाऊंगा। Please have a look at the table, किस तरीके से ये टेबल जो है वो फॉर्म किया जाता है। सबसे पहले तो ये देखो यहाँ पे जो भी x की वैल्यू दी है 0 1 2 3 4 5 6, ये मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो x की वैल्यू जो है जैसे वैसे लिख दी, y की वैल्यू जो भी दी है वो जैसे वैसे लिख दी। जब वैल्यूज लिख रहे हो गलतियां मत करो, बहुत लोग वैल्यू लिखते हुए भी गलतियां करते हैं यार, उसमें भी मार्क्स चले जाते हैं। तो एक्स और वाई जैसे दिया है वैसे ही बस कॉलम फॉर्मेट में लिखा, डन। अब नेक्स्ट थिंग, यहाँ पे इसके पहले आपको एक बंदा दिखाई देगा, वो है अपना प्यारा सा थीटा। जैसे मैंने आपको पहले भी बोला था कि इसमें अगर थीटा नहीं दिया है तो it is our responsibility to find that out, और फाइंड करने का तरीका भी मैंने आपको बताया है। तो देखो अब जबकि थीटा आएगा तो क्या करोगे, every portion every interval will get added with pi by three, pi by three, pi by three. तो देखो शुरू होता है जीरो से, then there is pi by three, then there is two pi by three, then there is three pi by three, then there is four pi by three and then there is five pi by three. Are you guys really getting my point? ये सारी चीजें आपको अगर रेडियन में डिफिकल्ट जा रही है तो आप इसको डिग्री में कन्वर्ट करके भी लिख सकते हो, दैट डज नॉट मैटर। आप किस तरीके से कैल्सी यूज करोगे वो मैटर करने वाला है। अब मुझे बता दो, आई होप सो पहले तीन कॉलम आपको सही से समझ में आया। मैं बॉक्स कर रहा हूँ भाई तीनों कॉलम्स को कि जो कि आपको पूरे के पूरे समझ में आए हैं। Is this okay? अब अगर तीनों कॉलम समझ में आए हैं तो मेरे पास अब ऑप्शंस क्या क्या है, मैं बताता हूँ ऑप्शंस क्या है। मैं सबसे पहले जाऊंगा ए नॉट के लिए, राइट। ए नॉट का मेरा फॉर्मूला मुझे बोला गया है टू बाय कितना होता है, एम होता है, और फिर उसके बाद होता है समेशन ऑफ वाई। अब मेरे पास टू है, बाय है और यहाँ पे सिक्स है, करेक्ट है, एम तो सिक्स बोला है ना, और यहाँ पे होगा summation of y. Are you guys getting my point, किस तरीके से मैं यहाँ पे चीजें कर रहा हूँ? Is it is it clear to you? अब ये ए नॉट का मेरा एडजस्टमेंट हो गया। अब आप देखो नेक्स्ट एलिमेंट मेरे पास होना चाहिए था, वो होना चाहिए था ए एन, करेक्ट है ना। तो ए एन के लिए भी मेरा होना चाहिए था टू बाय एम समेशन। अब एन की जगह पे आपको फर्स्ट harmonic अगर बोला है तो क्यों ना हम लोग इस जगह पे ए एन की जगह पे डायरेक्टली ए वन को ही यूज करें, बिकॉज फॉर्मूला वाइज मुझे ए वन और बी वन फाइंड आउट करना है। तो A one is equal to summation of y cos of one theta, ऐसे कुछ आएगा। फिर बी वन होगा जो कि टू बाय एम होगा, समेशन होगा वाई ऑफ कितना होगा, साइन थीटा। आई होप जितनी जितनी चीजें मैं आपको बता रहा हूं सारी की सारी चीजें आपके पल्ले पड़ रही है, आपको समझ में आ रहा है कि एक्चुअल में सर क्या करने जा रहे हैं। Are you guys really getting my point? अब मुझे बताओ आपके पास कौन कौन है। Do you have summation of y? पहले तो मुझे बताओ वाई का पूरा का पूरा कॉलम आपके पास है, इन सारे कॉलम की वैल्यूज को अगर मैं ऐड कर दूं तो मुझे कौन से भाई साहब दिखाई देंगे, समेशन वाई। तो मेरे पास भाई वाई के लिए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मुझे बताओ यहाँ पे कौन दिखाई दे रहा है, कॉस ऑफ थीटा। यहाँ पे कौन दिखाई दे रहा है, sine of theta. Do we have that? No. तो अब हमें अपने कॉलम में कुछ चीजें ऐड ऑन करनी होगी, जैसे कि मुझे साइन और कॉस थीटा पता नहीं था तो मैंने यहाँ पे साइन थीटा लिखा, कॉस थीटा लिखा। अब यहाँ पे दिमाग की बत्ती जलाओ, साइन थीटा तो थीटा की एक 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 वैल्यू सब्स्टिट्यूट होगी, और आपका जो प्यारा सा कैल्सी है ना उसका मोड है ना, मोड वो रेडियन मोड करो, बिकॉज ये सारी वैल्यूज अभी फिलहाल तो रेडियन में। तो आपने करना क्या है, साइन की थीटा की ये जो वैल्यूज है ये सारी वैल्यूज यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करनी है, एक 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 करके जो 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 वैल्यूज आ रही है वो आप लिख सकते हो। ये वैल्यू फ्रैक्शंस में आप लिख सकते हो, फिर पॉइंट में भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मेक श्योर अगर ये यहाँ पे रेडियन में है तो कैल्सी का मोड भी रेडियन मोड हो। तो रेडियन मोड से हम लोगों ने साइन थीटा की सारी वैल्यूज एट पर्टिकुलर थीटा निकाली, कॉस थीटा की सारी values at that particular values of theta निकाल ली। तो देखो मेरे पास और दो कॉलम्स रेडी हो गए, एक साइन थीटा का और दूसरा है कॉस थीटा का। Is this okay? अब मुझे बता दो, I have y, I have sin theta, I have y, I have cos theta. Just have a look at it. मुझे अब क्या चाहिए? पूरा सेट चाहिए ना समेशन में। ये ऐसे अकेले अकेले को समेशन नहीं होता है। अब यहाँ पे पूरे प्रोडक्ट को हम लोगों को समेशन में कन्वर्ट करना है, तो मुझे प्रोडक्ट रेडी करना है। तो मैं करूंगा इस y का इस साइन के साथ multiplication, that would clearly give me कौन देगा, देखो y sin theta देगा। सिमिलरली इसी y का cos theta के साथ मल्टीप्लिकेशन, जो कि मुझे क्या देगा यहाँ पे y cos theta देगा। तो देखो ये सारी वैल्यूज y sin theta, यानी कि देखो इधर से और इधर से बस मल्टीप्लिकेशन कराए, this into this, this into this, this into this, तो सारी वैल्यूज आप यहाँ पे ओरली भी फटाफट फटाफट सब्स्टिट्यूट कर सकते हो। वंस you substitute आपका y sin theta और y cos theta भी रेडी हो जाएगा। देखो पहला समय बहुत टाइम हम लोग यहाँ पे इस सम को दे रहे हैं, द वेरी रीजन is मुझे कुछ भी हो आपको ये पता होना चाहिए टेबल किस तरीके से फॉर्म करना है। पूरी गेम टेबल पे there is no integration involve, तो आपको टेबल सही से, जो है वो रेडी करने आ जाना चाहिए। एक बार का टेबल रेडी हो गया ना, बस दस मिनट का काम है, दस भी नहीं भाई पांच मिनट का काम है, आप खुद ही देख लो अभी। अब जब मैं इन सारे y लोगों को ऐड करूंगा ना, तो y लोगों को ऐड करने के बाद जो मेरा y का आंसर आता है, मतलब समेशन y आएगा, वो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख के लिख, रखा है, आप भी कैल्सी पे कैलकुलेट कर सकते हो। Answer comes out to be one twenty five, easy. अब यहाँ पे किस तरीके से चीजें वर्कआउट होगी भाई, खत्म हो गया सम, आप खुद ही देख लो। ये one by three as it is, ये जो समेशन y दिखाई दे रहा है, इस समेशन y की जगह पे मेरी वैल्यू आ चुकी है one twenty five. I am going to just put that value, और मुझे ये कैलकुलेट करने के बाद जो दिखाई देगा डिवीजन में forty one point six six के अप्रॉक्सीमेटली मुझे यहाँ पे आंसर दिखाई देता है। So that's all, this is my answer for A naught. Are you guys getting my point? Easy है, सच में आपको ये चीज़ समझ में आई है कि किस तरीके से सर ये चीज़ें कर रहे हैं। अगर ये सही में आपको समझ में आ रहा है तो मेरे भाई नेक्स्ट वैल्यू हम लोगों की जाएगी ए वन के लिए। मुझे बताओ ए वन के लिए भी आप लोग क्या करोगे, टू डिवाइडेड बाय एम की जगह पे तो सिक्स आने वाला है, summation of y cos theta, खुद ही देख लो ये पूरा का पूरा y cos theta है। अगर इनकी सारे लोगों की वैल्यूज अगर हम लोग ऐड करने की कोशिश करने के लिए जाए तो यू अंडरस्टैंड कि आपको ये सब कुछ ऐड करने के बाद summation of y cos theta की वैल्यू मिलती है माइनस ट्वेंटी फाइव। तो भाई अपना जा क्या रहा है, आप लोग सिंपली यहाँ पे इस, इस y cos theta के समेशन की जगह पे सब्स्टिट्यूशन दे सकते हो, comes out to be minus of twenty five. तो अब ये और ये कैंसिल होके three, and answer in this case you get is minus eight point कितना आता है थ्री थ्री। तो भाई मैं तो खुश हूँ, मुझे यहाँ पे वैल्यू मिल चुकी है। Is this okay? Now let's move on for the next. Next भी आप कर सकते हो अच्छे से, आप ही को पता है। अब मैं ये सारे के सारे पोर्शन को इन सारे के सारे पोर्शन को यहाँ पे जो भी मुझे दिखाई दे रही है ये सारी वैल्यूज अगर मैं ऐड कर दूं तो ये y sin theta का समेशन हो जाएगा। कैलकुलेट किया तो मैंने आंसर ऑलरेडी निकाल के रखा है, आप खुद भी कैलसी पे चेक कीजिएगा यार। तो your answer in this case comes out to be, देखो अभी यहाँ पे टू बाई सिक्स होना है, ये जो y sin theta का समेशन इसका आंसर मेरे पास रेडी है minus two into root three, और ये जब सिंप्लीफाई होगा तो करो सिंप्लीफाई, फटाफट आंसर बता दो क्या मेरे पास है आंसर। माइनस वन पॉइंट कितना आता है, one five, whatever it is, this is my final answer. और मेरे भाई ये तीनों आंसर्स मेरे आ चुके हैं। अब मुझे बताओ बाय एनी चांस मेरे अगर ये तीनों आंसर्स आ गए हैं तो नेक्स्ट एम मेरा क्या होना चाहिए। मुझे अब ए नॉट पता है, ए वन पता है, बी वन पता है, भाई उठाओ ना और कहाँ पे सब्स्टिट्यूट करो फाइनल आंसर में जो हम लोगों को यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन के लिए बोला गया है। तो एक काम करते हैं, इसके बाद जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड के लिए। वैल्यूज प्लीज याद रखना, मैं सारी वैल्यूज को उठा के यहाँ पे लिखने जरूर वाला हूँ, तो देखो तो सही हम लोगों को आंसर किस तरीके से मिलते हैं। तो अब मैं लिखने जा रहा हूँ रीराइटिंग वन, सही है ना। तो रीराइटिंग अगर मैं इक्वेशन वन करूं तो मुझे एफ ऑफ एक्स यानी कि जो भी सीरीज है आपकी उसका आंसर मिल जाएगा ए नॉट बाई टू। तो ए नॉट की जो वैल्यू हम लोगों की आई थी वो आई थिंक सो आई थी फोर्टी वन पॉइंट सिक्स सिक्स ना, एक बार चेक कर लेते हैं। यस फोर्टी वन पॉइंट सिक्स सिक्स, तो फोर्टी वन पॉइंट सिक्स सिक्स और यहाँ पे बाई टू था, प्लस उसके बाद यहाँ पे ए वन था, ए वन की वैल्यू कुछ आई थी, आ, एक बार देख लेते हैं। ए वन की वैल्यू आई है minus eight point three three, minus eight point three three और यहाँ पे आएगा कॉस थीटा और माइनस वन पॉइंट वन फाइव है शायद बी एन, और यहाँ पे आएगा आपका साइन थीटा। ये जो भी आया ना मेरे दोस्त, this is your final answer. अब आंसर भले ही फाइनल हो जाए, एक और सवाल पूछा है, also obtain amplitude of first harmonic. भाई इसके पहले के पहले वाले स्लाइड पे ये डिस्कशन हो चुका था कि जब एम्पलीट्यूड की बारी आएगी तो फॉर्मूला क्या होता है। तो amplitude of first harmonic, first harmonic is equal to, come on help करोगे, अंडर रूट ऑफ क्या रहता है ए वन स्क्वायर प्लस कितना रहेगा B one square. Now do you have A one with you, yes absolutely, minus eight point three three भाई साहब का स्क्वायर है, plus do you have B one with you, minus one point, I am sorry one point one five भाई साहब का स्क्वायर है। अब जबकि ये पूरा कैलकुलेट होगा तो प्लीज स्क्वायर कीजिएगा, स्क्वायर करके ऐड कीजिएगा और अंडर रूट निकालो, तो मेरे पास कुछ आंसर रेडी हो रहा है, that is eight point something like four one के आसपास मेरा आंसर आ रहा है। तो ये है आपके एम्पलीट्यूड जो कि आ रही है eight point four one and that's all. ये है अपना सम जो आपको चार या पांच मार्क्स इजीली दे सकता है, प्रोवाइडेड टेबल एकदम सही से प्लीज आपको सॉल्व करना होगा। Are you guys really getting my point? सच में पूरा का पूरा सम समझ में आया, क्लियर है किस तरीके से वैल्यू? अगर हाँ एम्पलीट्यूड नहीं पूछा है तो आपने नहीं किया तो भी चलेगा, फिर आपको बस फर्स्ट harmonic तक के काम करना होगा। You have to get your answers accordingly. Is this okay?
तो भाई साहब harmonic analysis अच्छे से हम लोग पढ़ चुके हैं, ट्रायल न्यूमेरिकल भी आपको पता चला है, आपको और न्यूमेरिकल सॉल्व करने तो आपको बताया आपको क्या करना है। आपको बढ़िया से Aalsi Engineer का ऐप डाउनलोड करना है और वहाँ पे जाके आपका जो रिक्वायर्ड कोर्स है उसको सिलेक्ट करके बस परचेस करना है। भाई आप वहाँ पे पीडीएफ हो, वीडियो हो, सब कुछ, डाउट्स भी जो है वो आप वहाँ पे मुझे पूछ सकते हो। अब जितना मैंने सिखाया हुआ है उसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो नीचे Google Form की लिंक दी है, लिंक को आप फिलअप करो। वहाँ पे फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको हमारी तरफ से एक लिंक आएगी, उस लिंक पे क्लिक करने के बाद जितने सारे सेशंस मैंने लिए हुए हैं सारे सेशंस की पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगी। होपफुली ये जो engineering mathematics की सीरीज चल रही है वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो रही है। दोस्तों अगर आपको मेरे सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना कि क्या किस तरीके से आपका फीडबैक होगा। भाई ये सारी चीज़ें हम लोगों को हमेशा मोटिवेट करते रहती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के लिए, तब तक के लिए भाई साहब thank you, thank you so much.